नकलता को रोटी बनाना आती है लेकिन थोड़ी कम आती थी मैंने आदे गंडे में सीखा दिया था उसको बगवान को बढ़िया भोग लग रहा है मुझे लगई भोग ते दूसरी थाली थी उसमें मैंने ले लिया और शुरू करते हैं आई आप भी बोजन करिए प्रशाद उतर मेरे गर के पीछे हुआ यहां पेड़ नी थे मारे डेर सारे बबूल के बड़े-बड़े पेड़ थे जैसी भी से फिर उनों ने वह सफाई की थी तो पीछे वह अभी भी पड़े हुए सुखे हुए उसी में से एक लकडी लाया में और काफी मेहनत किये चिलके वगर कर चाप है तो तेल हो गया गरम गाइस डालेंगे जीरा चाहरी और यह डाल दो इसमें अब मसाला पगजेगा है तो गाइस मसाला लगबग पगग गया है ठीक है अब इस पर थोड़ा जड़ डाल देते हैं मैं बनाना उड़त की दाल मस तो मैंने इसमें डाल दिये दाल अब कुकर को करेंगे बन तो कनक लाता थोड़ी कल्पना तो कर तेरा वो फ्लेट है ठीक है मैं भी कहीं आसपास 10-20 क्रिमिटर में ले लेंगे बढ़िया और गार्डन एरिया में ऐसे ही बढ़िया बनेगा ख पकोड़ी बनाएंगे कभी बबल भी आ गई कभी यह है वह है फूल पत्ति लगाएंगे बड़िया एकदम फ्रेश मूड तेरे जो प्लोज फ्रेंड हो वाँ भी वह आ सकते हैं ठीक है काफी टेम से सुक्समेजगत में बापू अरको प्रेणा दे रहे थे कि प्रेम से सब खीक हो सकता है महादेव की प्रेणा थी ही तो कनकलता कनकलता आटा लगाते ठीक है आटा लगाना दोस्तों सबसे आसान काम है जल थोड़ा दालते जाहिए आप और ऐसे से करते जाहिए और फिर बाहर से स्टुडेंट्स रूम लेके रहते हैं कई शेहरों अगरा में तो उनको घर का नास्ते पे ज़्यादा जोर देना थी है बहुत कम टाइम में बंजरता है तो यह आठा लगवग लग चुका थीक है अब इसको घूतना पड़ता है थो ठोड़ा ऐसे इसे करकी थोड़ा जल डाल दो खिर दो मिन छोड़ दो उसके बाद इससे घूत लीजिया इसको थीक है जितना आठे को घूतेंगे जितना आठे में आप महनत करेंगे उतना ही पोड देना है और कुछ गिला कपड़ा साफ इस पर डग भी सकते हैं घर में का सीजन है तो इसमेर को लगता दाल बंगी होगी उतार देते हैं मैंने चड़ा दिया तवा कीचन से रोटी बेल के लाता हूं रोटी बेल के लिए एकदम गॉल थी इधर से पकड़ी इसलिए नक तिन रोटिया बना रहा था दो थोड़ी पतली एक थोड़ी मोटी बाद में लेकिन कनकलाता की बात यहाद है मेरका उसे खोबड़ी सही नहीं रहती लगता अब तीन नहीं बनानी चार या पांच जो भी है यदि आपके पास कपड़ा नहीं हो कैसे कर एक रोटी के ओपर दूसरी को डाल दो एक के ओपर एक ठीक है ना और फिर ऐसे-ऐसे करते रहो आप तो सिख जाती है तो चारो तरफ ख्लेम लगती है इसमें गेस में बीच में लगती है इसलिए तो कपड़े से साइड को सेखना पड़ता है ने तो साइड कच्छी रह जाती है तो इसको तो ठीक है रस बहुत है इन निम्वों में मैंने नी चोड़के देखा कुछ निम्वों को गाइस में समझता था दाल कच्छी रह गए यूगले के बन गए न उड़तकी थैंक्यू कुकर भाहिया यह तीसरी रोटी बन रही इसमें एक रोटी का और है अटा इसको कर देंग दाल ले लिए चोटी कटोरी में दाल ले लिए बड़ा कटोरा दिया था तेरा गिफ्ट किया हो मझे अच्छा लगता है अपने अपने गार्डन का निम्वों निचोड़ देतें इसमें सरकारी अजियरी हुती ही राजस्ठान की सरस उसका गी है काफी प्यूर ही रहता है इस पात्रमी थोड़ा निकाल लिए है रोटी को लगा थे भागवान को लगे तो यह और कनकलता के में चाहता हूं थोड़ा गी ले जाना और लड्डू फिर से बनाऊ अब की बार बबल के लिए भी बनाऊ थोड़े मेरे लिए बबल के लिए और कनकलता के लिए बड़ी इच्छा है आगे महारणी जे सादेश करेंगी गाइज रोटी और डाल इतनी टेश्टी बनिये दाल का क्या टेश्ट बताऊ अद्बूत तो यह प्रशाद हो जाता है भोग लगाने के बाद और आपका भाव है गयर तो आपको टेश्ट भी अलग मैसूस होगा उसमें कि आपकी आधी वे आधियां, बीमारियां, शारिक, दोष, तुर्गुन ठीक करता है, तो गाइज मैं छट्टा के लेडियां में, चद्दर एसी जगे बिच्छाई के आधी धू फैदी छाओ है, रिलेक्स करो, सब कुछ ठीक होगा, बापु ने रात में प्रेना दी एक पकड़ से महादेव की प्रेना है, कि प्रेम अनली, प्रेम से ही सब ठीक ह मत जड़ता है,